हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज हम पढ़ने वाले हैं English Grammar के एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक जो है Narration. ये जो टॉपिक है वो लगभग हर एक तरह के एग्जाम्स में, चाहे आप किसी भी तरह के एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो, लगभग हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन इनसे रिलेटेड देखने को मिल ही जाती है। तो इस वीडियो में इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से आप क्लियर कर लीजिए। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद ना आपको इस टॉपिक से रिलेटेड किसी भी तरह का डाउट नहीं होगा, ये मैं विश्वास दिलाता हूँ। तो चलिए फिर टॉपिक स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि इस टॉपिक के क्वेश्चंस आपको कैसे सॉल्व करनी चाहिए। इसके जो क्वेश्चंस होते हैं वो Direct Speech में आते हैं, है ना, जिसको Indirect Speech में करना होता है आपको चेंज। तो Direct और Indirect Speech होती क्या है, थोड़ा सा देख लेते हैं उसको। देखिए कॉन्सेप्ट को समझना ना बहुत ही जरूरी है। कॉन्सेप्ट बहुत ही इसका आसान है। कॉन्सेप्ट होता क्या है इसका, इसमें दो लोगों के बीच कही गई जो बातें होती है उसको तीसरे पर्सन के सामने में बताया जाता है या सुनाया जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं और आप को-, कोई अगर बात करते हैं तो मेरी कही गई बातों को अगर आप अपने शब्दों में किसी तीसरे पर्सन के सामने जाकर बताएंगे तो वो जो आप बता रहे हैं वो वाली जो लाइन है या जिस तरीके से आप बताएंगे वो ना कहलाता है Indirect Speech. और जो डायरेक्टली मैंने आपको बताया है, जो लाइन मैंने डायरेक्टली बोला है वो Direct Speech कहलाती है, है ना। तो ये डिफरेंसेस है Direct और Indirect Speech में। इसका जो कॉन्सेप्ट है वो यही है। इसके जो रूल्स है या चेंज करने के जो तरीके हैं, रूल्स और रेगुलेशंस, वो पहले हम जानेंगे। सारे रूल्स को, सारे तरीकों को अच्छे से समझेंगे, उसके बाद ना प्रैक्टिस क्वेश्चंस के थ्रू या क्वेश्चंस के थ्रू आप लोगों को समझाएंगे। चलिए तो फिर इनके रेगुलेशंस और रूल्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले है indirect speech is written in past form. जब भी हम Direct से Indirect Speech में चेंज करते हैं या आंसर लिखते हैं, है ना, तो हम हमेशा याद रखिएगा Indirect Speech हमेशा पास्ट फॉर्म में चेंज होता है। जिस, अ, प्रेजेंट फॉर्म में Direct Speech है उसके जस्ट पास्ट फॉर्म में Indirect Speech चेंज हो जाता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट देख लो, ये की पॉइंट्स है, है ना, ये की पॉइंट्स है Narration का। दूसरा पॉइंट हो गया some conjunctions like that, if, whether, to are used to make indirect speech. जब हम Direct को Indirect Speech में चेंज करते हैं तो हमको ना कुछ कंजंक्शंस यूज करने पड़ते हैं बीच में। नेक्स्ट पॉइंट है when the reporting verb is in the simple present और simple future, verb in reported speech does not change. देखिए रिपोर्टिंग वर्ब किसको बोला जा रहा है वो देखिए। जैसे एक एग्जांपल है he said, है ना, ज्यादातर क्वेश्चन इसी तरह से होता है, है ना, he said I am a student, है ना। तो यहां पर ये जो वर्ड आया है सैड, उसने कहा, ये एक वर्ब है और इसी को ना रिपोर्टिंग वर्ब बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको? Reporting verb. और ये वाला जो पूरा पार्ट है उसको रिपीटिंग, रिपोर्टिंग स्पीच बोला जाता है, ठीक है। इसको रिपोर्टिंग स्पीच और इसको रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन होता है। तो अगर ये जो वर्ब है, है ना, वो सैड है तब तो ठीक है, उसको हम पास्ट में चेंज करेंगे। लेकिन अगर ये सेस है, कई सारे क्वेश्चंस में आप देखे होंगे और वैसे ही क्वेश्चंस आता है ज़्यादातर, मैं बता दूं, अगर आपके क्वेश्चन में ये सेस है, सेस है ना, ऐसे है, तो हमको ना इसको पास्ट में चेंज नहीं करना होता है, हमको इसको प्रेजेंट में ही रखना होता है, ठीक है। और उसी तरह से अगर will say है, he will say, तो भी ये चेंज नहीं होता। वैसे ही will say वाला क्वेश्चन कम होता है, ठीक है, ज़्यादा ये वाले क्वेश्चंस होते हैं और एग्जाम में ये वाले क्वेश्चंस आते भी हैं।
ठीक है, तो आई होप ये चारों पॉइंट आप समझ गए होंगे। ठीक है, पहला पॉइंट पास्ट में चेंज करना है। पास्ट में चेंज कब नहीं करना है, जब रिपोर्टिंग वर्ब सिंपल प्रेजेंट में हो तो, है ना, मतलब ही सेस वाला हो तो चेंज नहीं करना है। और ऐसे कंजंक्शंस अलग अलग सेंटेंस के हिसाब से लगते हैं, that if whether to. Clear. चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड्स, सारे रूल को एक बार समझ लीजिए अच्छे से, क्योंकि रूल्स को समझना ही मेन जरूरी है इस टॉपिक में। उसके बाद अगर आप रूल्स समझ जाते हैं तो किसी भी तरह के क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अब देखते हैं हम दूसरा, sentence change in indirect speech as follows. Sentence को हम किस तरह से या किस में चेंज करेंगे वो देख लेते हैं। देखिए, अगर हमारा क्वेश्चन है प्रेजेंट सिंपल में तो उसको हमको चेंज करना होता है पास्ट सिंपल में, है ना। प्रेजेंट सिंपल चेंज होगा पास्ट सिंपल में। मतलब इसको अगर मैं इजी लैंग्वेज में बताऊं तो अगर डू डज वाला जो कोई सेंटेंस है, कौन सा वाला, डू डज वाला अगर कोई सेंटेंस है तो उसको हमको चेंज करना होता है डिड में। डू डज को किस में चेंज करना होता है, डिड में। ठीक है, आगे है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में अगर कोई क्वेश्चन है इज एम आर वाले में, इज एम आर में, तो इज एम आर चेंज होगा वॉज वर में, मतलब पास्ट कंटिन्यूअस में। प्रेजेंट परफेक्ट मतलब हैव हैज चेंज होगा पास्ट परफेक्ट मतलब हैड में। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, जैसे हैव बीन हैज बीन है तो वो चेंज हो जाएगा हैड बीन में। पास्ट सिंपल मतलब डीड वाला क्वेश्चन है, है ना, डीड वाला आपके क्वेश्चन में डीड है तो वो चेंज होगा पास्ट परफेक्ट मतलब हैड में। डीड किस में चेंज हो जाएगा, हैड में। ठीक है, अगर पास्ट कंटिन्यूअस है, वॉज वर है तो वॉज वर चेंज हो जाएगा हैड बीन में। हैड बीन मतलब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। यहाँ पर मैं टेंस का फॉर्म लिख दिया हूँ, हेल्पिंग वर्ब्स नहीं लिखा हूँ, है ना, हेल्पिंग वर्ब्स बता रहा हूँ। पास्ट परफेक्ट में है, याद रखिएगा, अगर कोई क्वेश्चन हेड में है तो वो कोई भी तरह का उसमें चेंजेस नहीं होगा, वो हेड का हेड ही रहेगा आपके आंसर में भी। ठीक है, सिर्फ उसके प्रोनाउंस जो आते हैं उसमें वो बस चेंज होगा आपका। ठीक है, अगला देखेंगे, अगर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में है तो वो उसमें भी कोई चेंजेस नहीं होते। हैड बीन है तो हैड बीन ही रहेगा। विल चेंज होता है वुड में, शेल चेंज होता है शुड में नहीं, चेंज शेल को भी आपको वुड में चेंज करना होगा, है ना, तभी करेक्ट सेंस बनता है उसका। शेल या विल दोनों को वुड में। Can change होगा कुड में, मे चेंज होगा माइट में, मतलब सभी अपने अपने पास्ट में चेंज हो जाते हैं। एक लाइन में अगर हम बोलें तो सारे सेंटेंस, जितने भी सेंटेंस है वो अपने अपने पास्ट फॉर्म में चेंज हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसमें यूनिवर्सल ट्रूथ को बताया गया है, है ना, यूनिवर्सल ट्रूथ जो है अगर उसको बताया गया है, मतलब कोई सच्चाई है ना, सार्वभौमिक सच्चाई को बताया गया है, तो उसमें कोई चेंजेस नहीं होते। ठीक है, जैसे बोल दिया गया है कि he said sun rises from the east, सूर्य पूर्व दिशा से उगता है, तो उसको he said that sun rises from the east ही बोलना पड़ेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि भाई उसको तो पास्ट में नहीं बदल सकते ना, सूर्य पूर्व से उगता है तो सूर्य पूर्व से उगता ही रहेगा। तो ऐसे जो यूनिवर्सल फैक्ट्स होते हैं वो चेंज नहीं होते। अगला रूल्स में हम चलते हैं। जैसे कि मैंने कंजंक्शन का बात किया था ना, अलग अलग कंजंक्शन लगते हैं, तो ये भी देख लो कि किसमें कौन सा कंजंक्शन यूज करना होता है। तो देखिए, सेंटेंस जो होती है ना वो चार पांच तरह के होते हैं, है ना, पांच तरह के, और अलग अलग तरह के सेंटेंस में हमको अलग अलग कंजंक्शन यूज करने पड़ते हैं। जनरल सेंटेंस है, जनरल सेंटेंस को एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बोलते हैं, जैसे कुछ बता रहे हैं, है ना, कुछ स्टेट कर रहे हैं, जैसे he said I am not going to school या I am going to school, है ना, ऐसा सेंटेंस है, तो वो कुछ बता रहे हैं तो उसको ना दैट के साथ चेंज करते हैं। अगर क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन भी दो तरह से पूछना होता है, एक डब्ल्यू एच मतलब वाई, वेयर, हु, ऐसे इस वर्ड्स के साथ, और एक yes no question. Yes no question क्या होता है, जिसको सिर्फ हेल्पिंग वर्ब को सामने लाकर पूछते हैं, जैसे are you a student, are you a student, क्या आप एक स्टूडेंट हैं। तो जैसे क्वेश्चन में आ गया he asked are you a student, तो उसको हम चेंज करेंगे तो इफ या वेदर लगा के करेंगे। अगर हमारे क्वेश्चंस में इंपरेटिव सेंटेंस हो, इंपरेटिव सेंटेंस मतलब ऑर्डर, रिक्वेस्ट, सजेशन, एडवाइस, ऐसे क्वेश्चंस को इंपरेटिव सेंटेंस बोलते हैं। जैसे he said give me a glass of water, तो वो उसको हम चेंज करेंगे टू लगाकर, he ordered me to give a glass of water, इस तरह से उसको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो अलग अलग टाइप के सेंटेंस में हमको अलग अलग क्या लगाने होते हैं, कंजंक्शंस लगाने होते हैं, इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। चलिए अब हम आगे चलते हैं। ऐसे जो वर्ड्स होते हैं ना वो इनमें चेंज होता है, वी चेंज होता है, दे में आई है अगर तो उसको चेंज करना होता है, ये प्रोनाउंस है, है ना, ही और शी में। फ्रेंड ये जो पीडीएफ है इसको बहुत ही मेहनत से प्रिपेयर किया गया है, है ना, और बहुत ही अच्छे और इंपॉर्टेंट बातों को इसमें कंपाइल करके रखा गया है। तो वीडियो में पूरे इस समझ लीजिए, डेफिनेटली सारे टॉपिक्स अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को इस तरह से चेंज करना होता है, ठीक है, दे को दे, दे को दे में ही रखेंगे। आगे हम चलते हैं, change in time and position. जो टाइम, प्लेस और पोजीशन वाले जो वर्ड आते हैं ना उसको भी चेंज करना होता है। मैं बता दूं, जहां पर टुडे दिखेगा वहां उसको दैट डे में, टुमारो को द नेक्स्ट डे या फॉलोइंग डे में, यस्टरडे को लास्ट डे या प्रीवियस डे में, अगो को बिफोर में, नाउ को देन में, है ना, हियर को देयर में, दिस को दैट में, दोज को दोज, दिस को दोज में, प्लूरल नंबर वाले को, लास्ट मंथ को प्रीवियस मंथ में और टू नाइट को दैट नाइट में। तो इस तरह से इसको चेंज करने होते हैं, जो टाइम है या प्लेस है या पोजीशन है इसको। चलिए तो फिर आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गया होगा, जो रूल्स एंड रेगुलेशन है इसके, ठीक है। अब हम ना क्वेश्चंस के थ्रू समझते हैं कि किस तरह से उसको आ, हमारे नियम को फॉलो करते हुए सॉल्व करने हैं। चलो देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन, हम ना टेंस वाइज इसके एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है, टेंस वाइज और जनरल स्टेटमेंट के एग्जांपल्स देख लेते हैं पहले। टेंस वाइज मतलब हर एक tense present simple, continuous, perfect सबका अलग अलग, ठीक है। देखिए तो हमारा पहला एग्जाम्पल है, जैसे कि आप, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, प्रेजेंट सिंपल का एक सेंटेंस लेते हैं, ठीक है। प्रेजेंट सिंपल का, प्रेजेंट सिंपल का एक सेंटेंस है, he said I I work here. तो ये ज़्यादातर ही सैड से ही रिलेटेड क्वेश्चंस आती है, है ना, मतलब जो हमारा ये वर्ब है वो पास्ट फॉर्म में ही रहता है, सैड।
He said I work here, उसने कहा, क्या कहा, मैं यहाँ काम करता हूँ, ठीक है, उसने ऐसे कहा, मतलब मान के चलो उसने मुझसे कहा, तो मैं अब उस बात को किसी दूसरे के सामने प्रेजेंट करूंगा, तो मैं क्या बोलूंगा, उसने कहा कि वह वहां काम करता था, क्योंकि वो टाइम निकल गया है। अब हो सकता है उसने मुझे चार दिन पहले बताया था, अब अभी मैं किसी तीसरे आदमी को बता रहा हूँ, है ना, कि उसने मुझसे ऐसा कहा करके, तो मैं ये तो नहीं बोलूँगा ना कि वो अभी वहाँ काम करता है, हो सकता है वहाँ काम अब नहीं करता हो, टाइम निकल गया, मतलब बहुत सारे चीज़ें चेंज हो सकती है। इसी कारण से पास्ट में चेंज करना होता है। पास्ट में चेंज करने का मतलब यही है क्योंकि वो टाइम ना निकल जा रहा था जिस टाइम में उस ओरिजिनल बात को बोला गया था, इसलिए पास्ट में चेंज करते हैं। तो ये प्रेजेंट सिंपल था, पास्ट सिंपल में चेंज करेंगे, है ना। तो he said that he worked there, here को किस में चेंज कर दिए, देयर में, ठीक है। चलिए, तो ये इस तरह का जो सेंटेंस होगा अगर, तो उसको बस कुछ करना नहीं है, प्रेजेंट सिंपल को पास्ट सिंपल में चेंज कर देना है। कंजंक्शन क्या लगेगा, दैट लगेगा। अच्छा, यहाँ पर जो सैड है उसको सैड ही रखेंगे, टोल्ड में चेंज अभी नहीं करेंगे। टोल्ड में चेंज कहाँ पर करेंगे मैं बता दूं, अगर वो ऐसा रहता he said to me, अगर ऐसा रहता है ना, he said to me, किससे बोला गया है, अगर वो बताया गया रहता ना तो हम उसको ही टोल्ड मी ऐसा चेंज करते, लेकिन अगर नहीं बताया गया है सेड टू करके, कोई नहीं लिखा गया कि किसको बोला है, सिर्फ he said बस है, तो फ्रेंड याद रखना उसको टोल्ड में चेंज नहीं करते, ठीक है। चलिए, तो he said that he worked there हो गया, ठीक है, हियर का देयर में चेंज हो गया, आई का चेंज हो गया ही में, क्लियर है। आगे नेक्स्ट और इसका एग्जांपल देख लेते हैं एक और, she says. अब ये देख लीजिए प्रेजेंट सिंपल का, हम इस या, अभी ये पास्ट वाला था, ये प्रेजेंट वाला भी एक देख लेते हैं, ऐसा क्वेश्चन आता है मैं बता दूं, है ना। She says, वह कहती है, क्या कहती है, I like Hindi song, I like Hindu song, कि मैं हिंदी सॉन्ग पसंद करती हूँ, ऐसा कहती है। तो उसको कैसे लिखेंगे, she says that, इसको सैड में चेंज नहीं करेंगे, है ना। She says that she likes Hindi song, और इसको भी पास्ट चेंज नहीं करेंगे, नो चेंज इन टेंस, ठीक है। क्यों नहीं चेंज करेंगे भाई, क्योंकि ये शेष में हो गया है इस कारण से। अगर यही सैड में रहता तो हम उसको बोलते she liked Hindi song बोल देते, अगर ये सैड रहता तो। क्लियर है, I hope कि क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। आगे हम चलेंगे नेक्स्ट एग्जांपल प्रेजेंट कंटिन्यूअस के एग्जांपल में। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सेंटेंस देखिए डायरेक्ट स्पीच में, the manager said to me, the manager said to me I am going out for lunch, मैं लंच के लिए बाहर जा रहा हूँ। एकदम सिंपल है, करना कुछ नहीं है। द मैनेजर टोल्ड मी, और एक कॉमा दो, अच्छा कॉमा जो रहती है उसके जगह हम लगाते हैं दैट को, याद रखिएगा, दोनों कॉमा को हटाएंगे उसके जगह हम लगाएंगे दैट। तो the manager told me that, अब I am going था वो he was going हो जाएगा, I am going था वो क्या हो जाएगा, he was going हो जाएगा। Out for lunch, out for lunch वो तो वैसे ही रहेगा, ठीक है। आई का ही में चेंज कैसे हुआ है, देखो मैनेजर ने बताया था कि मैं जा रहा हूं करके, अब मान के चलो मुझे बताया मैनेजर ने, है ना, कि मैं लंच के लिए जा रहा हूं। अब मैं किसी तीसरे आदमी के पास बता रहा हूं कि मैनेजर ने मुझे बताया कि वह लंच करने जा रहा था, तो वह बोलूंगा ना मैं, तो इस कारण से आई के जगह में वह। मैनेजर ने अपने लिए आई यूज़ किया था, अब क्योंकि मैं बता रहा हूं इस कारण से मैं उनके लिए ही यूज़ करूंगा। ये होता है इसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। कॉन्सेप्ट को अगर आप समझ जाते हैं फ्रेंड्स तो ना कोई रूल्स एंड रेगुलेशन, नियम, ये सब चीज़ों की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कॉन्सेप्ट समझिए, एक आदमी के द्वारा बोली गई बातों को जो उन, जिनसे वो बात को बोला है वो कोई तीसरे आदमी के पास जाके बताता है। चलिए आगे का एग्जाम्पल हम देखते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट का एग्जाम्पल देख लेते हैं अब, है ना। प्रेजेंट परफेक्ट का direct speech, Deepak said to Ravi, Deepak ने रवि को कहा, क्या कहा? India has won the match, India match जीत चुके हैं या इंडिया ने मैच जीत लिया है। अब तो कोई तीसरा आदमी इसको रिपोर्ट कर रहा है ना। दीपक टोल्ड रवि, दीपक ने रवि से कहा कि, that means होता है कि, ठीक है, क्या कहा भाई? India had won the match, उसने India has won the match बोला था, मैच जीत चुका है। अब हम बोलेंगे इंडिया हैड, इंडिया मैच जीत चुका था उस टाइम में, कब? जिस टाइम में उसने बताया तब। तो हैज चेंज हो जाता हो जाएगा हैड में, बाकी सब तो वही रहेगा क्योंकि वो आपके फॉर्म भी वहाँ थर्ड रहता है, यहाँ भी थर्ड रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का। My friend said to me, मेरे दोस्त ने मुझसे मुझसे कहा, क्या कहा? Your mother has been waiting for you since morning, तुम्हारी मम्मी सुबह से तुम्हारे वेट कर रही है, ऐसा मुझसे कहा, है ना। तो ये कैसा चेंज होगा? My my friend told me that, मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि my mother had been waiting for me since morning. यहाँ पर चेंज क्या क्या हुआ? Your mother उसने मेरे लिए बोला था, तुम्हारी मम्मी करके, मैं अब बोल रहा हूँ कि इसलिए मैं बोलूँगा my mother. याद रखिएगा जब भी सेड टू मी होगा ना तो ये मान के चलना है कि मैंने वो मुझसे बोला है और मैं किसी दूसरे आदमी को उस बताऊंगा कि उसने मुझसे ऐसा बोला करके, ठीक है। तो क्योंकि उसने मुझसे बोला था Direct तो your mother बोला था, लेकिन अब मैं किसी और को बता रहा हूँ तो my mother बोलूंगा, है ना। तो my friend told me, मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि जो मेरी मम्मी है वो किसका वेट कर रही है, मेरी वेट कर रही थी, है ना, सुबह से। तो वो यू यहाँ पर अपने लिए मी यूज़ करूँगा, तो you change हो गया मी में, ठीक है। तो I hope ये भी क्लियर हुआ होगा आपको। अगला एग्जांपल है हमारा पास्ट सिंपल। He said, उसने कहा my friend bought a car yesterday, मेरे दोस्त ने कल एक कार खरीदा था या खरीदा। तो उसने मुझसे कहा कि my friend उसने अपने लिए यूज किया था, अब मैं क्या बोलूंगा, his friend had bought a car previous day. अब पास्ट सिंपल में को किसमें चेंज करते हैं, पास्ट परफेक्ट में। तो पास्ट परफेक्ट का हेल्पिंग वर्ब क्या है, हैड है। आपको सारे टेंस के हेल्पिंग वर्ब और वर्ब के फॉर्म बस याद होनी चाहिए, एकदम इजीली आप इसको कर लेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा टेंस को भी पढ़ना जरूरी है इससे पहले, ठीक है। और अगर आप सेंस को समझ जाते हैं तो तो और इवन बेटर है ना। तो he said that his friend had bought a car previous day, yesterday को किसमें चेंज करेंगे, प्रीवियस डे में। अगला क्वेश्चन है पास्ट कंटिन्यूअस का देखते हैं। तो she said my my teacher was teaching a story, उसने कहा कि मेरी मम्मी क्या पढ़ा रही थी, स्टोरी पढ़ा रही थी। तो she said that, उसने कहा कि her teacher had been teaching a story. तो my teacher उसने अपने लिए यूज़ किया था, अब मैं बता रहा हूँ या कोई दूसरा आदमी बता रहा है तो उसकी टीचर, उसकी टीचर बोलेंगे, है ना। वॉज टीचिंग की जगह में क्या हो गया, हैड बीन टीचिंग। वॉज किस में चेंज हो गया, हैड बीन में चेंज हो गया, ठीक है। अगला देखते हैं पास्ट परफेक्ट का example. Raman said we had passed the examination, Raman ने कहा हम एग्जाम हमने एग्जामिनेशन या एग्जाम पास कर, पास कर लिया था, ठीक है। तो हैड वाला जो पास्ट परफेक्ट है मैंने बताया था नो चेंज, उसमें चेंज नहीं होता, तो वो वैसे ही रहेगा, सिर्फ यहाँ पर कंजंक्शन लगेगा, रमन सेड दैट, और वी चेंज होगा, प्रोनाउन चेंज होगा, they had passed the examination, ये हैड पास्ड हैड पास्ड ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगी, मतलब टेंस फॉर्म में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का। तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस भी चेंज नहीं होता, मैंने बताया था। The teacher said to her, अच्छा चेंज नहीं होगा का मतलब उसका टेंस का फॉर्म चेंज नहीं होगा, है ना, बाकी प्रोनाउन वगैरह तो चेंज होती है। The teacher said to her the principal had been calling you, the teacher told her, the teacher ने उनके बताया, क्या बताया कि the principal had been calling her, तो यू के जगह में क्या आ गया यहाँ पर, सिर्फ हर, ठीक है। अगला एग्जाम्पल है फ्यूचर सिंपल का। She said I will teach English, उसने कहा मैं इंग्लिश पढ़ाऊंगा। तो she said that she would teach English, सिर्फ विल को चेंज करना है वुड में, सिर्फ फ्यूचर वाले में विल को सिर्फ चेंज करना है आपको वुड में, she would teach English. एक और लास्ट एग्जांपल है फ्रेंड, इस वीडियो में ना हम जनरल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस को देखेंगे। अगले सेकंड पार्ट में हम देखेंगे इंट्रोगेटिव, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और इंपरेटिव सेंटेंस, उसको देखने के लिए आप ऊपर आई बटन में क्लिक करके उसको देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां पर जाके सेकंड पार्ट को, इसका सेकंड और थर्ड पार्ट को देख सकते हैं। आई सेड टू हिम, मैंने उनसे कहा, you will be waiting for a long time, आप एक बहुत समय से वेट कर रहे होंगे। तो आई टोल्ड हिम दैट, मैंने उनको बताया कि ही वुड बी, है ना, will, will be हो जाएगा, would be, he would be waiting for a long time. तो इस तरह से ये फ्यूचर कंटिन्यूस का चेंज होगा। आई होप कि सारे एग्जाम्पल्स आपको क्लियर हुए होंगे। सारे एग्जाम्पल को एक बार और अच्छे से देख लीजिए और समझ लीजिए, बिल्कुल ही बहुत अच्छे से और आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए तो फिर इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और कमेंट जरूर करिए, और चैनल में न्यू हो ना चैनल सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।